थूक कर चाट रहे हैं अरविंद केजरीवाल। सत्ता पाने के लालच में अंधे हो चुके हैं केजरीवाल। बार बार बयान बदलकर मिट्टी पलीत करवा रहे हैं केजरीवाल। haryanautsav के लिए anilkhatri की स्पेशल रिपोर्ट। दिल्ली और पंजाब के बाद aamaadmiparty हरियाणा में सरकार बनाने के सपने ले रही है, जिसके लिए aamaadmiparty साम दाम दंड भेद वाली नीति का खुलकर प्रयोग कर रही है। रोजाना कांग्रेस, बीजेपी, जेजेपी और अन्य पार्टी के नेताओं को थोक के भाव में aamaadmiparty में शामिल किया जा रहा है। कुछ दिन पहले अरविंद केजरीवाल ने ऐलान किया था कि हरियाणा के किसी भी पूर्व मंत्री, पूर्व विधायक, पूर्व सांसद को aamaadmiparty में शामिल नहीं किया जाएगा। aamaadmiparty अब अपने वायदे से रोजाना मुकर रही है। सबसे पहले aamaadmiparty ने पूर्व विधायक उमेश अग्रवाल, रविंद्र मछरौली, पूर्व मंत्री बिल्लू काद्यान समेत अनेक नेताओं को पार्टी में शामिल किया। उसके बाद aamaadmiparty ने पूर्व केंद्रीय मंत्री चौधरी बीरेंद्र सिंह पर डोर डालने की कोशिश की। सांसद सुशील गुप्ता ने खुले मंच से ऐलान किया था कि चौधरी साहब आपका स्वागत है और आपके जो सपने अधूरे रह गए उसे aamaadmiparty पूरा करेगी। उसके बाद भी aamaadmiparty यही नहीं रुकी, उन्होंने पूर्व सांसद और पूर्व कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अशोक तंवर को भी aamaadmiparty में शामिल किया। खुद अरविंद केजरीवाल ने अशोक तंवर की तारीफों के पुल बांधते हुए यहां तक बोल दिया कि अशोक तंवर बड़ा अच्छा चेहरा है। aamaadmiparty हरियाणा में अपनी पैठ जमाने के लिए कोर कसर बाकी नहीं छोड़ रही है। इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए कांग्रेस के कद्दावर नेता और पूर्व मंत्री रहे निर्मल सिंह और उनकी बेटी चित्रा सिंह को भी aamaadmiparty में शामिल करते हुए अरविंद केजरीवाल बार-बार अपनी बात को थूक कर चाटने में लगे हुए हैं। राजनीति में कहावत है, कोई किसी का सगा नहीं होता और नेता अपनी जुबान देकर कब अपने वायदे से फिसल जाए इस बात का कोई पता नहीं होता। अरविंद केजरीवाल हर रोज अपनी बात से पलटी मार रहे हैं। हरियाणा में aamaadmiparty की सरकार बनाने के लिए अरविंद केजरीवाल तमाम राजनीतिक हथकंडों को अपना रहे हैं। aamaadmiparty का कुनबा बढ़ाने के चक्कर में अरविंद केजरीवाल अपनी मिट्टी पलीत करवा रहे हैं। सत्ता पाने के लालच में अंधे हो चुके अरविंद केजरीवाल हरियाणा की जनता को बहकाने के लिए रोजाना नए-नए शगुफे छोड़ रहे हैं। अरविंद केजरीवाल को यही नहीं भूलना चाहिए कि थूक कर चाटने से सरकार नहीं बनती, सरकार तो आम आदमी का दिल जीतने से बनती है।